दोस्तों मैं सौरव पूराजय योतिस से आप सभी को तह दिल से सुवागत करता हूँ आज हम वारतिय योतिस का एक अज्वुत तक्त्वले के बात करेंगे आप सभी के सामने आज हम बात करेंगे कौन से राश्ची और लगन के लिए कौन सक गंग यानि के कालर शुव होता है मेरा आप सभी से अनुरोध है आज के ये विशाय सही थरा से जानके और इसको अपने जिंदेगी में प्रयोग करके अपने जिंदेगी को बहतर बनाए इसलिए इस वीडियो को स्किप मत न करना और अन तक देखना अगर आपका राशी या लगन मेश है तब आपके शुव रंग होगा लाल और मरून यानि के बादा भी अगर आप ब्रिशब लगन या राशी का यातक या यातिका है तब आपके शुव रंग होगा सफेद और आसमानी अगर आप मिथुन लगन या राशी का यातक या यातिका हो तब आपके शुव रंग होता है हरा यानि के ग्रीद अगर आपका करकट राशी या लगन है तब आपका शुव रंग होगा सफेद अगर आपका शिभ लगन या राशी है तब आपका सुव रंग होगा गुलाबी अदरवाइज लाल अगर आप कन्या राशी या लगन के हो, तब आपके लिए हरा यानि के ग्रीन होता है शुवरंग अगर आपका तूला राशी या तूला लगन हैं, तब आपका शुवरंग होगा सफेद आदरवाइज आसमानी अगर बिश्चिक अपका राशी या लगन हैं, तब आपके लिए लाल अदरवाइज मरून यानि के बादा में शुवरंग होगा अगर आप धनु लगन या राशी के यातक या यातिका हो, तब आपके लिए पीला यानि के यलो शुवरंग होगा अगर आप मकर लगन या राशी के हो, तब आपके लिए काला और निला, ये दो रंग होगा शुव फल्दाई अगर आप कुम्भ लगन या राशी के यातक या यातिका हो तब आपके लिए शुव रंग होगा नीला और काला अगर आप बीन लगन के या राशी के यातक या यातिका हो तब आपके लिए पीला यानि के यलो रंग होगा सुव अंत में मैं कहूंगा आप अगर और विस्ता से कोई भी स्पेशालिस्ट एस्टलाजर से ये विशाय को जानके इस विशाय को अपनी जिन्दीगी में अपना लेते हैं तब आपके लिए शुफल दाई होगा आज के लिए आप सभी से मैं इजाजा चाता हूँ फिर मिलेंगे आगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार